गुजरात में जाके भक्ति शिन हो गई फिर देवी भक्ति वरिंदावन में आए और वरिंदावन में आती एक चमतकार हुआ वरिंदावन पुनप्राप्य नवी नेवस्वरूपनी वरिंदावन आती देवी भक्ति एकदम युवान सुन्दर स्त्री का रूपदारन कर लेती लेकिन यहां गड़वड दूसरी हो गई कि देवी भक्ती तो सुन्दर रूपदारन करती पर दोनों ग्यान और वेराग जो बेटे वो एकदम उड़े हो व्रद आखों से दिखाई देना बन बोलना बन शरीर जरजर एकदम अब देवी भक्ती को नारजी मिले और तब देवी भक्ती अपना दुख उनके सामने रखती इसका मतलब क्या है? इसका अर्थ ये है कि भक्ती भी जिस दिन दुखी हो जाती है कोई समश्या उसके पास आ जाती है तो उसका समाधान भी एक संत ही कर सकता संत में इतनी शक्ती होती है कि दुखी भक्ती का भी समाधान एक संत करता नारजी जैसा संत तो भक्ती ने कहा माराज बताओ क्या करूं मैं तुम बड़ी परेशान हूँ बालक हमारे बूडे हो गए मैं जबान हूँ और ये हुआ कैसे यही समझ में नहीं आ रहा। तब देवर्शिनारजी कहते हैं देवी ये हुआ है व्रिंदावन के प्रताप से ये व्रिंदावन के प्रताप का फल है जो आपको ये इतना जादू या मिला है क्यों? क्योंकि व्रिंदावन भक्ती की भूमी है किसी को मोक्ष चाहिए, किसी को तब का फल चाहिए हरिद्वार काशी बनारस चले जाओ पर जिसको शुद्ध प्रेम और भक्ती चाहिए वो सीधा व्रिंदावन की टिकेट कटाओ और सीधा वरिंदावन पहुचो होगा क्या वरिंदावन में जाती बुले वहाँ एक बड़ा खतरनाग बड़ा भयंकर जादूगर रहता है सबको अपने वश में करने की कलाव से आती है सबको अपने और आकरशित करने की कलाव से आती है भले वो बाका है बाका मतलब बाका किसको कहते हैं टेड़े को जो टेड़ा होता है मतलब बाका असल में देखो तो ये एक प्रकार की गाली है मतलब किसी के अब कोई लंगड़ा हो उससे आपको ए लंगड़े तो मतलब उसका अपमानी तो है तो अब कनेया टेड़े हैं तो उनको क्या कहते ब्रजम बाके बिहारी अब ये बाका थोड़ा सा ज्यादा बुरा न लगे इसलिए नहीं तो असल में टेड़े बिहारी है और टेड़े क्यों हैं तीन जगह से टेड़े हैं चरन कमल, कटिप प्रदेश और मुख मंडल तो टे जगवान के आकर्षनी शक्ति निकलती है जो भक्त को आकर्षित करती है जो उनके चित को आकर्षित करती है प्रिद्दावन तो सभी गए होंगे आप लोग कौन नहीं गया बहुत रह रहे हैं अभी तो 31 को कथा बिश्राम हो ना तो सीधी टिकेट कटा लो गरवाले दुबारा से कभी कथा कराएंगे ही नहीं और मेरी तो कथा ही नहीं कराएंगे इसको तो बुला नहीं नहीं आती तो अकेली पर सबको डोके लेके जाती है एक एक आदमी आया कथा में लग कैसी कथा करते हैं ले जी क्यों क्या हो गया ले पांच जिन तो हो गया कथा हमारे पिता जी को आपकी सुनते सुनते अब तक उनमें वेरागी नहीं जागा कोई ऐसी कथा सुनो जो उनको वेराग जागे घोरिया विस्तर उठाके पहुँचे वरंदावन ताकि हमसे लड़ना बंद करें तो वेराग ऐसा जागे कि सीधा वरंदावन पहुचे पर वरंदावन जाएगा कौन जिसको वरंदावन की महरानी वरंदावन कृष्ण की आग्या से नहीं बुला जाता है राधारानी आग्या करें तब वरंदावन जाया जाता है क्योंकि वरंदावन कृष्ण का घर नहीं है बिल्कुल नहीं वरंदावन राधारानी का घर है राधारानी का कुंज है वरंदावन तो वहाँ वही जो आग्या करती है ब्रह्मा जी आगे एराधारानी ब्रज में वास दे तो चल ठीक है जा तू बरसाने में परवत बन जा भगवान विश्णु है श्री जी हम पर टुपा कर दो हमको ब्रज में वास दो ठीक है आप गिर्राज परवत के रूप में विराज बन हो जाओ शंकर जी आए हमको ही क्यों छोड रही हो एराधारानी हमको भी ब्रज में पहुचा दो अच्छा ठीक है आप पहुच जाओ नंद गाओं नंद गाओं में परवत बन के नंदीश्वर परवत प्रह्मा चल परवत और शीगर राज बोवरवत तीनों में राजमान है ब्रज में ब्रह्मा विश्वु महेश परवत बन के सारे देवता है ब्रज में कौन देवता है जो नहीं सारे विश्वत ब्रह्मांड के देवी देवता ब्रज में वास सारे ब्रह्मांड के तीर्थ ब्रज में वास्थ करते है केदारनात बद्रीनात आपका भी ब्रज की परिक्रमा लगाओ ब्रज के संत बहार क्यों नहीं जाते क्योंकि उनको ब्रज में ही सब मिल जाता है ब्रज में लंका है ब्रज में काशी है ब्रज में हरिद्वार है ब्रज में द्वारिक है सारे तीर्थ है फिर जो क्योंकि जहां हमारी ठकुरानी राधारानी है हम वही जाएंगे सब तीर्थ सारे देवता यहीं आके विराज मानूगा। तो ऐसा है व्रंदावन। चलिए व्रंदावन चलना है। अभी आएंगा। अच्छा यह पता नहीं है अपका पर मुझे तो ऐसा आनुबह हुआ है। अब इतने दिनों बाद कथा हुई ना आठ नो मेने बाद तो इतने दिन तक ब्रज में ही रहना हुआ है। तो जब अभी छोड़ा ब्रज आने के लिए परसों पहले मुंबही गए ते फिर वहां से यहाँ है। तो पता नहीं क्या रदय में कुछ हो रहा जबकि पता है कि साथ दिन के बाद वापस यही आना है कहीं और नहीं जाना है। पर एक रदय में लग रहा कि ब्रज से दूरी हो रही है। ब्रज धाम से दूरी हो रही है। एक आकरशन एक क्रिष्ण प्रेम है ब्रज में। तो चलो शरीर से फिर भी कभी कभार ब्रज से जाना पड़ता है। पर प्रहु ऐसी क्रपा करें कि मन कभी ब्रज से बाहर लाज़ते। मन हमेशा उसी ब्रज की रज में रोज लोटता रहे। मन चलरे व्रिंदा बन धाम राधे राधे गाएंगे। मन चलरे व्रिंदा बन धाम राधे राधे गाएंगे। मन चल रे विन्दा बन धाम राधे राधे गाएंगे शामा शामा गाएंगे राधे राधे गाएंगे शामा शामा गाएंगे तेरी कोडी तेरी कोडी तेरी कोडी लगे नहीं ताम राधे राधे गाएंगे तेरी कोडी लगे नहीं ताम राधे राधे गाएंगे मन चल रे विंदा बन धाम राधे राधे गाएंगे बाव रानंग से सभ राधा राधा गाएंगे व्रिंदावन में बाखे बिहारी व्रिंदावन में बाखे बिहारी व्रिंदावन में बाखे बिहारी व्रिंदावन में बाखे बिहारी की महिमा है न्यारी तेरे बन जाए पिगडे काम राधे राधे गाए के बन चत्रे विंदा वन धाम राधे राधे गाएंगे बन चत्रे विंदा वन में यमना किनारा बन चत्रे विंदा वन में यमना किनारा निर्मलशी तल वहती है धारा निर्मलशी तल वहती है धारा निर्मलशी तल वहती है धारा हम तो वही पे हम तो वही पे करेंगे विश्रा मरा धेरा धे गाएंगे करेंगे तल वहती है धारा निर्मलशी तल वहती है धारा करें है कर दो कर दो कर दो कर दो स्री रग जी में सोने का खंदा स्री रग जी में सोने का खंदा कर दो कर दो कर दो कर दो रग जाये शामा शाम राधे राधे जाए राधे राधे जाएंगे राधे राधे गाएंगे राधे राधे गाएंके शमा शमा गाएंके राधे राधे गाएंके शमा शमा गाएंके राधे राधे गाएंके शमा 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 शम तो तेरी कोड़ी लगे नहीं दाम, कोई कुछ खर्चा होने वाला नहीं, मानसिक रोज परिक्रमा कर लो ब्रज की, क्या खर्च होने वाला, कुछ भी नहीं, मन से पूरे ब्रज का दर्शन, भले ब्रज से दूर है, कोई बात नहीं, पर मन ब्रज में होना चाहिए, ब्रिज की बहुत महिमा है, जितनी गाई जाय उतनी कमें, जितनी कृष्ण की है, उतनी कृष्ण के ब्रिज की भी है, क्योंकि दोनों में कोई भेद नहीं है, भगवान के धाम में और भगवान में कोई भेद नहीं है, एक ही स्वरूप है, तो उसी ब्रेज में देवी भक्ती के दुख का निवारन करने के लिए उनारजी से प्रातना करती है नारजी को कोई उपाय नहीं सुजा तो आकाश्वानी ने थोड़ा सा एक इशारा किया संदेश दिया कि भक्ती के दुख को दूर करने के लिए सतकर्म करने अब सत्कर्म की खोज में नारजी निकल पड़े सत्कर्म क्या है पूछते-पूछते सब संतों महाफुर्शों रिशियों मुनियों सबसे पूछा कोई न बता पाया अन्त में ब्रह्मा जी के पुत्र संकादी रिशी सनत सनंदन सनातुन सनत कुमार इन चारों भाईयों ने न नारजी को समझाया कि नारजी भक्ती की दुख को दूर करना है और सतकर्म करना है तो समसे बड़ा सतकर्म है श्रीमद भागवत कथा का आयुजन कराओ उसमें भक्ती आएंगी ग्यान विराग आएंगे कथा श्रवन करेंगे अनुष्ठान होगा तो भक्ती का दुख दूर ह नारजी ने वही किया, रिशी केश में भागवत हुई, ते भी भक्ती आई, सनकादी वक्ता बने, सब ने कथा श्रवन की और कथा के विश्राम में, वक्ती सुतवतव तरुनव रहित्वा प्रैमई करूपा सहसा विराशित, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, ना थेत नामाने, मुहरवदन्ती, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी किर्टन करती करती, वक्ती अपने दोनों कुत्रों के साथ, जो अब एकदम स्वस्त हो चुके थे, ज्यान और वेराग के साथ प्रगट हो गई, सब ने मिलके जोर जोर से हरी नाम संकिर्टन किया, वक्ती पूछा नारच जी से, मैं कहां बैठो, मुझे बैठने के लिए कोई स्थान उचित नहीं लग रा, तो नारच जी बोले, देवी, आप जितने भी शोता पंडाल में पधा रहें, आप इनके हरिदय में बैठ जाए, भक्ती का स्थान एक शोता का हरिदय होता है, और जब भ गरहनी घर में आजाती है, तो घर का नक्षा ही बदल देती है, घर की साज, सजावट, एक मैला ही अच्छे से कर सकती है, जिस घर में मैला नहीं रहती हो, उसको देखके ही पता लग जाता है, कि इस घर में कोई मैला नहीं है, सब सामान इदर उदर पड़ा होगा, पर कोई ग्रहनी आ जाएगी तो पूरे घर को सजाद जाकि एकदम सुंदर बना देगी वैसे भक्ती जब रदय में आती है तो रदय को इतना सुंदर बना देती कि ठाकुर जी भी लल चाते हैं उस भक्त के रदय में जाने लिए जिसमें भक्ती होती है तो देवी भक्ती ज्ञान वेराग का अधार होता है इसके उपरांशी सूर्जी ने गौकर्ण महराज की कथा सुनाई ऐसा मत समझेगा कि ज्ञान वेराग जैसो कई भागवत उधार करती है कोई पापी हो एक से बढ़कर एक पापी हो वो भी अगर शरनागत हो जाए उसको भी तार देती है दुन्दकारी इतना बड़ा पापी होने के बाद प्रेत बनने के बाद भी शिवत भागवत कथा में साथ दिन बैठा कथा को श्रवन किया और साथ दिन में ही उसकी मुक्ती हो गई स्वयम भगवान के दूद उसे ले जाने के लिए आये विमान में विराजमान हो के दुन्दकारी भगवत धाम गया ऐसी है ये भगवान की वांगमई मूर्ती शिवत भागवत जिसका शरवन करने से और साधनों में तो कितनी सारी मेनत लगती है तपश्या करो ध्यान लग इसा ये बात तो हम कहते है कि सुनो भी उसके बाद उसके पर आच्रन करो पर अगर आच्रन से मंगल होता तो गोपी यह कहते ना आच्रन मंगलम, श्रवन मंगलम क्यों कहा, क्योंकि सुनने से ही मंगल है इस कथा का तुछ, सुनो तो भी मंगल है, क्योंकि सुनते-सुनते क्या होगा, सुनते-सुनते-सुनते एक दिन आएगा, जब जो भगवान हमारे बहार है, वो इसी कथा के द्वारा, कानों के द्वारा हमारे रिदे में भीतर प्रवेश कर जाए और वो होगा श्रवन से ही इसलिए सुनते रहो जब जब भगवान कृपा करे उनकी कथा को छोड़ो मत बस लगे रहो जैसे किसी नशेवाले को नशा हो जाता है किसी वस्तु का वैसी कथा का नशा हो जाए कि सबके भी ना रह सकते पर उनकी कथा सुने भी ना नहीं रह सकते तब इस कथा का लाब फिर दे के कैसे जीवन बदलता है कथा पूरा चरित्र बदल देगी हमारा पूरा जीवन बदल देगी हम क्या से क्या बन जाएंगे इस कथा को सुन करके तो शिसूर जी अठासी अजार रिशो को ये कथा नेमी शारन वे सुनाते हैं महात में सुनाया है आज तो कि इस कथा का सुनने का श्रवन का लाब क्या है आगे इस कथा को जिनोंने रचना की है शिवेदव व्याज जी उन्होंने कैसे इस कथा को आरम किया और व्याजजी ने कैसे मंगलाचरन किया है भागवत का वो सब सुन्दर चरित्र हम सब कल की कथा सत्र में शवनपान करने वाले हैं तो सभी से यही निवेदन है कि बड़े भाव से सब कथा में कल पुना पधारे और सुरक्षित रहते हुए सब से यही निवेदन रहेगा थोड़ा सा अपनी सुरक्षा का वश्यद्यान रखे मास थोड़ा पहन के रखे और आनंद से कथा सुनिये मल लगा कि भाव के साथ कथा का शवनपान करें कल पुना हम दो बजे से कथा में प्रवेश करेंगे और कथा का शवनपान करेंगे आए आज की कथा को विश्राम की बढ़ाएं उससे पुर्व सभी थोड़ी देद भगवन नाम का संकेतन करेंगे Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare higher हरे राम, हरे रामा, राम, हरे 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 राम, ह गिष्ण कुछ लाग किष्णumeर निए किष्ण आएक से दोनो हात उछात किस्में किस्में। एए बसुए हो आदे दो अरए राम अरह राम यह और खनना है राम राम अरे आरे बोले हरी नाम संकिर्थन की आये सबी दोबर हात ठाकर हरे कृष्ण महा बंत्र का जाब Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare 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 जे जे श्री रादे निताई गुर्ध हरी हो हम सभी ने प्रिथम दिवस की पावन कथा कर अचा स्वादिन किया आईए हम सभी कथा की विश्रामार्ति क्योर बढ़ेंगे और जो गुप्चा परिवार से जिन परिवार जनों ने सुभए आर्थी में समलेत होकर आर्थी के थे वो पुना मंच के करीब आजाएंगे आर्थी के लिए प्रति दिन जो कथा का समय है तो पहल दो बजे से है तो आप सभी से निवेदन दो बजे तक कथा का समय है और दो बजे तक आप सभी भूजन प्रिशादी पाकर कथा इस्थल पर उपस्तित हो जाए करें हम सभी विश्राम आर्थी के और बढ़ेंगे साथ ही आप सभी से निवेदन पूज्य देवीजी के पावन सानिद में संचालित गौशेवा धाम से भी जुड़ने का परम सौभाग्य आप राप करेंगे आए विश्राम आर्थी के और बढ़ेंगे सभी जो परिवार जन है सीक्रता से कतार बदेता के साथ खड़े हो जाएंगे और आर्थी में संब्लित होंगे सभी भक्त जोनों से निवेदन अपने अताय स्थान पर खड़े हो जाएंगे और अपने मन वाहिर्दा में विराजे बांके वियारी जी का ध्यान वह सुम्रन करते हुए ताली से बा करते हुए आर्थी का अनंद लेंगे एक बार सभी लोग दोनों हाथ उठाके बोलिये आपन विहारी लाले की श्री राधारानी चरकारे की जैए श्री किस्ना जैए गोमता ओम ज्वाला माले नियन महारतने श्रियन महा सर्व प्यारा अर्थ गंदक्षत भुस्पानें समर्पयामी ओम चंद्रमामन सो जात शक्षो हो शुर्यों वाजायता स्रोत्राध राधे राधे थैक्षत भाधे विहारी तेरी आरथि गोम्वदक्ष वाधे विहारी तेरी आरथिगामों बाखे बिहारी तेरी आरतिगाओ बाखे बिहारी तेरी आरतिगाओ प्यारी मुरली आर मेरा मन मोई बाखे बिहारी तेरी आरतिगाओ बाखे बिहारी तेरी आरतिगाओ चर्नों से निकेली है गंडा प्यारी जिसने तारी दुनिया सारी उन चर्नन के दर्शन पाओ बाखे बिहारी तेरी आरतिगाओ बाखे बिहारी तेरी आरतिगाओ दुख सुख जीमान साथ आप हो दुख सुख जीमान साथ आप हो उन चरिनों पे मैं सी से जुकाओं बांके पिहारी तेरी आ रहती गाओं बांके पिहारी तेरी आ रहती गाओं स्रीहरिदास के प्यारे तुम हो मेरे मोहन जीवन धने हो स्रीहरिदास के प्यारे तुम हो जीवन धने ओ, पास सदावन दावन बाओ, बखे विहारे, तेरिया रदिगाओ। बखे विहारे, तेरी कुंजे विहारे, तेरी रासे विहारे, तेरी आरत गाओ। ओफे विहारे, तेरी विहारे, तेरी आरत गाओ। हरियों जदनेन जित्रमय जंद देवास्तानि धरमानि प्रतमान्याशन्णः तेहनाकं महिमानाः शचंद जित्रपुर्वें साध्याः शंद देवाहं हरियों एक दंद यवितमहें वक्र दुण्डा यधीमही तन्नो दंद प्रचोधयाः हरियों हंस हंशाई वितमहें परम हंसाई धीमही तन्ना शुकह प्रचोधयाः सेवंति कावकुल चंब के पाठे लाप जै पुन्नह गजाति कर वीरर साले पुस्पै बिल्बप्रिवाल तुल शीदल मंजरे भेतां पोजयामि जग दिश्वरमे प्रशेदां नानाशुगंद पुस्पाणियता कालुद भावानिचां पुझपाम्जलर मयादत्ता ग्रिहाणा परिमेश्वरहां मंत्र पुस्पाण्जलर में श्रीमत भागपत महा पुराने की ब्रंदावन भेहरिलाले की ब्यास जी महराजी की सुगदेब जी महराजी की रधराने सरेकारी की सद्गुर्दे भगवाने की धर्मी की अधर्मी का प्राणियों में विश्यों का शत्यसनातन धर्मी की गव माता की गव माता की जै जै स्री राधे जै जै स्री राधे जै जै स्री राधे नमह पारवती पताए हर हर महा जे